नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC, JBT commission, SI conductor, JOIT post code 965 और वेरियस एग्ज़ाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं आने वाले टाइम में, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग 150 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। मेनली वहां पे साइकोलॉजी और जीके के क्वेश्चंस ही आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 77 में बोला गया कि which are the called as the primary rocks, इनमें से कौन सी प्राथमिक चट्टानें कही जाती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 77 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, आग्नेय चट्टानें इग्नियस रॉक्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आग्नेय चट्टानों को प्राथमिक चट्टानें भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब बात करते हैं इस रॉक्स के बारे में, आग्नेय चट्टानों के बारे में। तो आग्नेय चट्टानों का जो निर्माण होता है वो बनती कैसे है? वो ज्वालामुखी उद्गार के इसमें भूगर्भ से निकलने वाला जो लावा है के कारण लावा जो होता है वो ठंडा हो जाने के पश्चात होता है, इनके आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है, तब वे बनती हैं। कब बनती है आग्नेय चट्टानों का निर्माण? ज्वालामुखी उद्गार के इसमें भूगर्भ से निकलने वाला वाले लावा के ठंड लावा के जमकर ठंडा हो जाने से होता है। इसके जो एग्जाम्पल हैं आग्नेय चट्टानों के, ये भी आपने नोट डाउन कर लेने हैं। ग्रेनाइट हो गया, बेसाल्ट हो गया, गैब्रो हो गया, जायोराइट हो गया, पिच स्टोन हो गया, प्यूमिस हो गया, पेगमाटाइट जो हो गया, ये आग्नेय चट्टानों के उदाहरण है, एग्जाम्पल है। उसके बाद बात करते हैं अवसादी चट्टानों के बारे में, सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में। तो ये कौन सी चट्टानें होती हैं? अपरदन की प्रक्रिया द्वारा पूर्व विद्यमान शैलों अथवा जैविक स्रोतों से प्राप्त पदार्थों से बनी अवसादी चट्टानें कहलाती हैं। ये संपूर्ण भूपृष्ठ के 75% भाग पर पाई जाती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं, अवसादी चट्टानें जो होती हैं, वो संपूर्ण भूपृष्ठ के लगभग 75% भाग पर पाई जाती है। अधिकतर जीवाश्म और खनिज तेल जो हैं वो इन्हीं चट्टानों में पाए जाते हैं। क्या होता है? जीवाश्म और खनिज तेल जो होते हैं वो इन्हीं चट्टानों में पाए जाते हैं। उसी तरह बात करते हैं मेटामॉर्फ मेटामॉर्फिक रॉक्स के बारे में, जिसे रूपांतरित चट्टान या कायांतरित चट्टानें भी कहा जाता है। रूपांतरित चट्टानें जो होती हैं, कायांतरित चट्टानें जो होती हैं, ये अवसादी शैलों से जो प्राय वलन, वृषण और पर्वत निर्माण काल में ऊष्मा और दाब के प्रयुक्त होने से उनमें यांत्रिक और रासायनिक परिवर्तन से ये बनती हैं। इसके एग्जाम्पल जैसे स्लेट हो गया, सिस्ट हो गया, क्वार्ट्जाइट हो गया, संगमर हो, संगमरमर हो गया, नीस आदि जो हैं ये किसके हैं? ये कायांतरित मेटामॉर्फिक रॉक्स के एग्जाम्पल है। संगमर हो गया, स्लेट हो गया, ये अभी आपने नोट डाउन कर लेना। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आग्नेय चट्टानों को प्राथमिक चट्टानें भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 78 में बोला गया है कि <clears throat> रिक्टर स्केल का उपयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? Richter scale is used for measuring. तो रिक्टर स्केल का जो उपयोग है वो किसको नापने के लिए किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 78 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, भूकंप की तीव्रता को, इंटेंसिटी ऑफ एन अर्थक्वेक। भूकंप की तीव्रता को नापने के लिए रिक्टर स्केल का जो उपयोग किया जाता है। बात करते हैं भूकंप होता क्या है, अर्थक्वेक किसे कहते हैं? तो भूकंप जो है वो भूपट-, भूपटल की कंपन अथवा लहर है जो धरातल के नीचे अथवा ऊपर चट्टानों के लचीलेपन व गुरुत्वाकर्षण की समस्थिति में परिवर्तन होने पर उत्पन्न होती है। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है जैसे सिस्मोग्राफ हो गया, भूकंप मापी जो है, इसका जो उपयोग है वो भूकंपीय तरंगों को मापने का ये यंत्र है सिस्मोग्राफ जो है। सिस्मोलॉजी जो है वो भूकंप का स्टडी ऑफ, स्टडी ऑफ अर्थ को एक जिसे कहते हैं सिस्मोलॉजी कहते हैं उसे। भूकंप मूल जो है, फोकस जो है वो फोकस होता है भूकंप का सर्वप्रथम जहाँ पर आविर्भाव होता है। एपिसेंटर किसे कहते हैं? जहाँ पर सर्वप्रथम भूकंप लहरों का अनुभव होता है उसे एपिसेंटर कहते हैं। उसी, उसी तरह सम भूकंपीय रेखा आइसो सेस्मल लाइन जो है वो भूकंप केंद्र के चारों ओर समान भूकंपीय तीव्रता की खींचे जाने वाली रेखाएं होती है, ये भी आपने याद रखना है। रिक्टर पैमाना आपको पता होगा, रिक्टर पैमाना जो है ये भूकंप के समय मुक्त होने वाली ऊर्जा के मापन पर आधारित होती हैं। इस पैमाने पर भूकंप के वेग में एक अंक की वृद्धि 10 गुना अधिक तीव्रता को प्रदर्शित करती है। क्या करती है? इसमें पैमाने, रिक्टर पैमाने पर भूकंप के वेग में एक अंक की वृद्धि जो होती है वो 10 गुना अधिक तीव्रता को प्रदर्शित करती है। उसी तरह एक पैमाना और था, मरकैली पैमाना जो था, जिसे इसमें भूकंप का मापन भूकंप द्वारा होने वाली क्षति के आधार पर किया जाता था। इस पैमाने का उपयोग जो है वो अब नहीं किया जाता है। ये क्षति को देखकर इसका अनुमान लगाया जाता था कि भूकंप की तीव्रता कितनी थी। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। रिक्टर स्केल का उपयोग जो है वो भूकंप की तीव्रता नापने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 79 पे चलते हैं। सियाचिन हिमनद जो है वो स्थित है, तो सियाचिन ग्लेशियर लाइज, तो सियाचिन ग्लेशियर कहाँ पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 79 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, कारकोरम, काराकोरम श्रृंखला में है, काराकोरम रेंज में है। Siachen glacier lies in Karakoram range. Option number B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 में बोला गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 80 में बोला गया है कि वायुमंडल में सबसे निम्नतम स्तर है, the lowest layer of atmosphere is. तो वायुमंडल का जो सबसे निम्नतम स्तर है वो कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 80 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, ट्रोपोस्फेयर जो है, क्षोभ मंडल जो है वो वायुमंडल का सबसे निम्न स्तर है। सबसे निम्न स्तर जो है वो क्षोभ मंडल है। अब बात करते हैं क्षोभ मंडल के बारे में। तो वायुमंडल की ये सबसे निचली परत है। इस परत की जो ऊंचाई है वो भूमध्य रेखा पर 16 किलोमीटर तथा ध्रुवों पर 8 किलोमीटर है। क्षोभ मंडल में समस्त मौसमी परिवर्तन होते हैं, जिस कारण इसे परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है। इस प्रत्येक इस परत में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस ताप का ह्रास होता है, जिसे ताप की सामान्य ह्रास दर कहा जाता है। बात करते हैं समताप मंडल के बारे में। समताप मंडल जो है वो क्षोभ मंडल के ऊपर स्थित परत जो भूमध्य रेखा के ऊपर लगभग 18 किलोमीटर तथा ध्रुवों पर 50 किलोमीटर तक होती है। इस परत के निचले भाग में तापमान जो है वो स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है, इसलिए इसे समताप मंडल कहते हैं। ये मौसमी संबंधी घटनाओं से मुक्त है, इसलिए वायुयान की उड़ान के लिए आदर्श परत है। जो एरोप्लेन वगैरह उड़ते हैं, ये आपको पता होगा, वायुयान की उड़ान के लिए ये आदर्श परत है समताप मंडल। उसी तरह इस मंडल में पंद्रह पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर के बीच ओजोन गैस पाई जाती है, जिस जो पैराबैंगनी किरणों किरणों अल्ट्रावायलेट रेज का अवशोषण करती है। अब बात करते हैं आयन मंडल के बारे में। आयन मंडल आपको पता होगा, आयनोस्फीयर इसे कहते हैं। पृथ्वी सतह से 80 से 640 किलोमीटर की ऊंचाई पर आयन मंडल पाया जाता है। ऊंचाई के साथ इस मंडल में तापमान की वृद्धि होती है, इंक्रीज होता है टेम्परेचर। यहाँ पर विद्युत चुंबकीय कण पाए जाते हैं तथा रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है। मध्य मंडल जो है, मध्य मंडल में मध्य मंडल का जो विस्तार है वो सागर तल से 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में पुनः गिरावट होने लगती है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वायुमंडल का सबसे निम्नतम स्तर जो है वो क्षोभ मंडल है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 में बोला है कि सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं? Cirrus clouds are generally found at the height of. तो सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ जो हैं वो पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर इक्यासी का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, छः से बारह किलोमीटर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पक्षाभ मेघ जो है वो छः से बारह किलोमीटर ऊंचाई पर पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा जो बादल होते हैं, क्लाउड्स होते हैं, वो बनते कैसे हैं? हवा के रुद्धोष्म प्रक्रिया द्वारा ठंडा होने पर उसके तापमान के औसत के नीचे गिरने से बादल जो है वो बनते हैं। वर्षा वाला जो मेघ है वो वर्षा स्तरीय है। मोती मोती की माला मेघ जो है वो पक्षाभ मेघ है, ये आपको पता होगा। और गोभी के फूल के समान मेघ जो है वो कपासी मेघ है। भूमध्य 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 रेखीय प्रदेश में दिखने वाला जो मेघ है वो कपासी वर्षा है।
बादलों का वर्गीकरण आपको पता होगा, विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने के मेघों की अंतर्राष्ट्रीय एटलस के में मेघों का दस स्तरीय वर्गीकरण किया गया है, ये भी आपने याद रखना है। तो पक्षाभ मेघ जो है, सीरस क्लाउड्स क्या होते हैं, ये ऊंचाई पर स्थित मेघ होते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये ऊंचाई पर स्थित मेघ होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और हवाओं के रास्ते में पर्वतों की उपस्थिति से होने वाली वर्षा जो है उसे क्या कहते हैं, उसे पर्वतीय वर्षा कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ जो है वो पाए जाते हैं, छः से बारह किलोमीटर की ऊंचाई पर ये पाए जाते हैं और ऊंचाई पर स्थित मेघ होते हैं ये पक्षाभ मेघ जो हैं। क्वेश्चन नंबर 82 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है कि वे महासागर जिसकी गहराई जो है वो सबसे अधिक है, the ocean which has the greatest depth is the, तो सबसे गहरा जो महासागर है वो कौन सा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 82 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, प्रशांत महासागर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। प्रशांत महासागर जो है वो विश्व का सबसे गहरा महासागर है। बात करते हैं प्रशांत महासागर के बारे में, तो ये सबसे बड़ा और गहरा महासागर है। इसकी जो आकृति है वो त्रिभुज आकार की है। पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर यह फैला हुआ है। विश्व की सबसे गहरी गर्त जो है मरियाना ट्रेंच जो है, मरियाना गर्त जो है वो यहीं पर स्थित है, प्रशांत महासागर में, पैसिफिक ओशन में। बात करते हैं उसके बाद हिंद महासागर के बारे में, तो हिंद महासागर जो है वो एक एक और ये प्रशांत महासागर और दूसरी ओर अटलांटिक महासागर से मिला है। इसे अर्ध महासागर भी कहा गया है। इसे हिंद महासागर को अर्ध महासागर भी कहा गया है। इसके जावा के दक्षिण में सुंडा गर्त तथा डायबेंटीना गर्त पाया जाता है। हिंद महासागर का सबसे बड़ा जो द्वीप है वो मेडागास्कर है। अब बात करते हैं अटलांटिक महासागर के बारे में। सारगस सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है, जहां शांत और गतिहीन जल पाया जाता है। इसकी आकृति जो है वो ऐसा आकार की है, ऐसा आकार की इसकी आकृति है। और इसके पश्चिम में उत्तरी तथा दक्षिण अमेरिका, पूर्व में यूरोप तथा अफ्रीका स्थित है। और बात करते हैं आर्कटिक महासागर के बारे में, ये सबसे छोटा महासागर है, ये आपको पता होना चाहिए। और विश्व का सबसे चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट जो है वो इसी महासागर में है। ग्रीनलैंड और नॉर्वे इसके प्रमुख बेसिन है। किसके? आर्कटिक महासागर के सबसे छोटा महासागर है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, पैसिफिक ओशन जो है वो सबसे बड़ा और गहरा महासागर है। क्वेश्चन नंबर 83 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 में बोला गया है कि उच्च ज्वार भाटा को ये भी कहा जाता है, high tides are also called. तो हाइट उच्च ज्वार भाटा को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर तिरासी का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। स्प्रिंग टाइड्स भी कहा जाता है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
आपको पता होगा उच्च ज्वार भाटा जो ज्वार भाटा आपको पता होगा, ज्वार भाटा क्या होता है? सूर्य तथा चंद्रमा की आकर्षण, सूर्य तथा चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने तथा गिरने को ज्वार भाटा कहा जाता है। इससे उत्पन्न तरंगों को ज्वारीय तरंगें कहा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। सागरीय जल के ऊपर उठकर तट की ओर बढ़ने को ज्वार तथा उस समय निर्मित उच्च जल को, उच्च तल को उच्च ज्वार कहा जाता है, हाई टाइड कहा जाता है। और सागरीय जल के नीचे सागर की ओर पीछे लौटने को भाटा तथा उस समय निर्मित निम्न जल को निम्न ज्वार यानी कि लो टाइड कहा जाता है। अब पता होना चाहिए ज्वार का जो समय होता है प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन बारह घंटे छब्बीस मिनट बाद ज्वार तथा ज्वार के छः घंटे तेरह मिनट बाद भाटा आता है। एक बार केंद्र को, एक ज्वार केंद्र को चंद्रमा के सामने आने में चौबीस घंटे बावन मिनट का समय लगता है। चौबीस घंटे में प्रत्येक स्थान पर दो बार ज्वार और दो बार भाटा आता है, ये भी आपने याद रखना है। पृथ्वी पर एक ही समय में दो बार ज्वार उत्पन्न होते हैं, एक तो चंद्रमा के सामने और दूसरा ठीक उसके पीछे, ये भी आपने याद रखना है। और दीर्घ ज्वार की बात करते हैं, स्प्रिंग टाइड जो होते हैं, स्प्रिंग टाइड क्या होते हैं? स्प्रिंग टाइड पूर्णिमा और अमावस्या के दिन दीर्घ ज्वार की उत्पत्ति होती है। स्प्रिंग टाइड की उत्पत्ति कब होती है? ये पूर्णिमा और अमावस्या के दिन होती है, क्योंकि इस दिन सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी सीधे तीनों जो हैं वो एक सीध में होते हैं। ये भी आपने याद रखना है। स्प्रिंग टाइड जो होते हैं इसकी उत्पत्ति जो होती है वो पूर्णिमा और अमावस्या के दिन होती है, क्योंकि इस दिन सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जो है वो तीनों एक सीध में होते हैं। विश्व में सबसे बड़ा ज्वार जो है वो कनाडा की फंडी की खाड़ी में होता है। लघु ज्वार नीप टाइड के बारे में बात करते हैं। नीप टाइड जो होते हैं कृष्ण एवं शुक्ल पक्ष की अष्टमी को लघु ज्वार यानी कि नीप टाइड की उत्पत्ति होती है, क्योंकि इस दिन सूर्य एवं चंद्रमा पृथ्वी के साथ समकोण बनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौरासी पे चलते हैं। पादप जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं क्या कहलाते हैं? The plants which prepare their own food are called. तो पादप जो अपने भोजन स्वयं बनाते हैं उन्हें क्या कहा क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर एटी फोर का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, ऑटोट्रॉप्स उन्हें कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव में बोला है कि ओजोन क्षीणता का जो मुख्य कारण है वो क्या है? Ozone depletion is mainly caused by. तो ओजोन क्षीणता का जो मुख्य कारण है वो क्या है? वो आपको पता होगा, वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number question number eighty six में बोला गया है कि किस महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which continent has the largest population. तो किस महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है? आपको पता होगा एशिया जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एशिया महाद्वीप की जो जनसंख्या है वो सबसे अधिक है। एशिया पृथ्वी पर सबसे बड़ा महाद्वीप है जो विश्व के लगभग उनतीस दशमलव पाँच प्रतिशत, कितने उनतीस दशमलव पाँच प्रतिशत पर क्षेत्रफल पर विस्तृत है। सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा जो है, कोस्ट लाइन जो है वो एशिया महाद्वीप की है।
एशिया में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश चीन और सबसे छोटा देश मालदीव है। श्रीलंका को सिंहल द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। एशिया का सबसे गर्म स्थान जो है वो जैकोबाबाद पाकिस्तान का है और सबसे ठंडा जो है वो बरखियांस्क है, जिसे पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं। एशिया महाद्वीप में कुल 48 देश अवस्थित हैं। चीन सबसे बड़ा देश है जिसकी चौदह देशों को सीमा, जिसकी सीमा जो है वो चौदह देशों को छूती है और जो विश्व में सर्वाधिक है, ये भी आपने याद रखना है। यूरोप महाद्वीप के बारे में बात करते हैं। यूरोप महाद्वीप जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सात महाद्वीपों में इसका छठा स्थान है। उत्तरी अमेरिका की बात करते हैं। उत्तरी अमेरिका विश्व का सबसे तीसरा तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है। अमेरिका की खोज चौदह सौ बानवे में कोलंबस द्वारा की गई थी, अतः इसे नई दुनिया यानी कि न्यू वर्ल्ड कहा जाता है। अफ्रीका महाद्वीप जो है, अफ्रीका महाद्वीप इक्वेटर जो है, भूमध्य रेखा जो है वो इस महाद्वीप को दो बराबर भागों में बांटती है। इस महाद्वीप में चौवन देश, फिफ्टी फोर कंट्रीज़ हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। नए देश दक्षिण सूडान की स्थापना 9 जुलाई 2011 में हुई। ये सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप है। अफ्रीका को आपको पता होगा अंध महाद्वीप यानी कि काला महाद्वीप भी कहा जाता है, इसे पठारी महाद्वीप भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन पे चलते हैं। किस पेड़ की छाल से कुनैन निष्कर्षित की जाती है? Quinine is extracted from the bark of which tree. तो किस पेड़ की छाल से कुनैन निष्कर्षित की जाती है? क्वेश्चन नंबर एटी सेवन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, सिनकोना जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश विश्व का चीनी का कटोरा नाम से जाना जाता है? Which country is known as the sugar bowl of the world. तो क्यूबा जो कंट्री है उसे विश्व का चीनी का कटोरा भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 89 पे चलते हैं। मानसून क्षेत्र में अधिकतम वर्षा होती है। In monsoon regions the maximum rains occur in. तो मानसून क्षेत्र में अधिकतम वर्षा होती है किस ऋतु में होती है? क्वेश्चन नंबर 89 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, समर में होती है, ग्रीष्म ऋतु में होती है। अगला प्रश्न है, न्यूजीलैंड की राजधानी का नाम क्या है? The capital of New Zealand. तो न्यूजीलैंड की कैपिटल आपको पता होगा वेलिंगटन है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इन्हें कीवीज, न्यूजीलैंड के निवासी जो होते हैं कीवीज भी कहा जाता है। कीवी क्या है? कीवी एक पक्षी है। क्वेश्चन नंबर 91 पे चलते हैं। भारत के सबसे उत्तरी बिंदु पर सूरज की किरणें हमें सूरज की किरणें हमेशा कैसी होती हैं? At the northern most point of India the rays of the sun are always. तो ये कैसी होती है ये आपको पता होगा, ये जो होती है वो तिरछी होती है, ओब्लिक होती है। भारत के सबसे उत्तरी बिंदु पर सूरज की किरणें हमेशा तिरछी होती हैं। क्वेश्चन नंबर 92 पे चलते हैं। हिमालय की रानी कौन किसे कहते हैं? The queen of Himalaya से। तो हिमालय की रानी जो है वो आपको पता होगा ये कंचनजंगा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 93 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 93 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बोला गया कि अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है, which river empties its itself into the Arabian Sea. तो अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? क्वेश्चन नंबर 93 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, नर्मदा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा नर्मदा का जो उद्गम स्थान है वो विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित अमरकंटक नामक स्थान से हुआ है और ये अरब सागर में गिरती है। उसी तरह महानदी के बारे में बात करते हैं। महानदी का जो उद्गम स्थान है वो मध्य प्रदेश के रामपुर जिले में सिहम्बा के समीप दो चार सौ बतालीस मीटर की ऊंचाई से इसका उद्गम स्थान है और बंगाल की खाड़ी में ये गिरती है। उसी तरह कृष्णा नदी के बारे में बात करते हैं तो कृष्णा नदी का जो उद्गम स्थान है वो महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ से होता है और ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कावेरी नदी जो है, कावेरी नदी का जो उद्गम स्थान है वो कर्नाटक के, के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मागिरी पहाड़ी से होता है, बंगाल की खाड़ी में ये गिरती है। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है? Which soil is most fertile. तो आपको पता होगा जलोढ़ मिट्टी जो है वो सबसे उपजाऊ मिट्टी होती है। अगला प्रश्न है, diamond mines in India are located in. तो भारत में हीरा खदानें जो हैं वो कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, मध्य प्रदेश जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि मध्य प्रदेश की कैपिटल का नाम क्या है, मध्य प्रदेश की राजधानी का नाम क्या है। अगला प्रश्न है, भारत में कॉफ़ी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? The leading producer of coffee in India is. तो कर्नाटक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कर्नाटक जो स्टेट है वो कॉफ़ी उत्पादन में अग्रणी है, लार्जेस्ट प्रोड्यू लीडिंग प्रोड्यूसर है। चंदन की लकड़ी में भी कर्नाटक जो है वो प्रथम स्थान पर है, ये भी आपने याद रखना है। और वर्ल्ड की जब बात की जाए तो वर्ल्ड की जब बात की जाए तो कॉफ़ी विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश जो है वो कौन है, ये आपने नोट डाउन कर लेना है। ब्राज़ील जो है वो विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश है, ये आपने नोट डाउन कर लेना है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। फ्रेंड्स आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स.